Hello friends, welcome back to my channel. Friends, अगर आप प्याज का रस अपने बालों में कर लेंगे तो आपके बालों की लंबाई इतनी तेजी से बढ़ेगी, इतनी तेजी से आपके बाल घने होंगे कि डॉक्टर भी देखकर हैरान रह जाएंगे कि आखिर ये चमत्कार बालों में हुआ कैसे। तो गाइस, आज मैं आपको एक सिंपल इजी नुस्खा बताने जा रही हूँ जिसके यूज से आप अपने बालों की hair growth को तेजी से बढ़ा सकते हैं, दुगुनी तिगुनी तेजी से बालों को घना कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज के इस नुस्खे को। आपको सबसे पहले लेना है ऑनियन। आपको फ्रेंड्स इतने साइज के 2 प्याज लेने हैं और इन्हें टुकड़ों में कट कर लीजिए और मिक्सी में डालकर इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना लीजिए। अब आपको करना क्या है, उस पेस्ट को छलनी में छानकर उसका रस निकालकर अलग कर लीजिए, या फिर आप प्याज को डायरेक्ट कद्दूकस कर लीजिए और छलनी की सहायता से उसका रस अलग कर लीजिए। दो तरीकों से आप प्याज का रस निकालकर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए आगे मैं आपको बताती हूँ कि अब आपको करना क्या है। लेकिन गाइस, अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर चैनल पर नए हैं तो गाइस जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू के बेल आइकन को भी ऑन करना ना भूलिए ताकि आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो मैंने यहाँ पे प्याज का रस पहले ही निकाल लिया है। इस तरह से आपको भी प्याज का रस निकाल कर उसका यूज करना है। प्याज का रस निकालने के बाद अब आपको इसमें ऐड करना होगा एलोवेरा जेल। आपको फ्रेंड्स इसमें 1 चम्मच एलोवेरा जेल का ऐड करना होगा। अगर आपके पास एलोवेरा जेल की लीफ है तो आप वहां से भी एलोवेरा जेल निकाल कर इसमें ऐड कर सकते हैं। इस तरह से आप इसमें 1 चम्मच एलोवेरा जेल का ऐड कर दीजिएगा। एलोवेरा जेल को ऐड करने के बाद अब इसमें आपको ऐड करना होगा कोकोनट ऑयल। आपको फ्रेंड्स इसमें ना कोकोनट ऑयल ऐड करना होगा, मात्र आप इसमें 2 चम्मच कोकोनट ऑयल के ऐड कर दीजिएगा। कोकोनट ऑयल को ऐड करने के बाद अब आपको करना क्या है कि आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना होगा। हमने सभी इसमें सभी चीज़ों को ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स, हमने जो इसमें ऑनियन लिया है, ऑनियन में सल्फर पाया जाता है जो हमारी सर में मसाज करने से हमारे सर के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ा देता है, जिससे हमारे बालों की जड़ों में एकदम से ताकत आ जाती है और बाल तेजी से बाहर निकलने लग जाते हैं। अगर आप गंजेपन की समस्या के शिकार हैं, आपके बाल नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो गाइस आप अपने बालों में एक बार ऑनियन रस जरूर ऐड करके देखिए। और दूसरा हमने इसमें ऐड किया है Aloe vera gel. Aloe vera gel भी हमारे बालों की जड़ों को मजबूती देता है, बालों को सिल्की साइड बनाता है। और दूसरा, हमारे बालों में जो उलझने पड़ती हैं, गांठें पड़ती है, जिससे हमारे बाल जड़ों से खिंचते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं और बाल एकदम बेजान रूखे दिखाई देते हैं, उस समस्या को दूर करने का कार्य करता है, बालों में ताकत लाता है, बालों में नई जान लाता है। इसके बाद हमने इसमें ऐड किया है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल में विटामिन ई पाया जाता है जो हमारे बालों की जड़ों को मजबूती देता है, बालों को काला बनाए रखता है, बालों को घना बनाए रखता है। और बालों में जो तेल की कमी हो जाती है, बालों की जड़ें जो बेजान हो जाती है, रूखी हो जाती है, उसे दूर करने के लिए हमने इसमें ऐड किया है कोकोनट ऑयल। तो फ्रेंड्स, इन सभी चीज़ों को आप मिक्स कीजिए और इसकी मसाज आपको अपने बालों की जड़ों में करनी है। हल्के हाथों से आप इसे अपने बालों की जड़ों में लगाइए और उसके बाद 5 से 7 मिनट की मसाज अपने बालों की जड़ों में कीजिए और बचे हुए पेस्ट को पूरे बालों में लगाकर मात्र 15 से 20 मिनट के लिए अपने बालों को बांध लीजिए और उसके बाद आप अपने बालों को शैम्पू कीजिएगा। यकीन मानिए आपके बालों की hair growth तेजी से बढ़नी शुरू हो जाएगी, बाल तेजी से घने होंगे, लंबे होंगे, बालों का झड़ना टूटना भी हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। तो गाइस, अगर आप भी अपने बालों की जड़ों को मजबूती देना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, तो इसका जरूर यूज कीजिएगा। तो गाइस, ये था आज का मेरा नुस्खा। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स के जरिए मुझे जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।